हलो फ्रेंड सर्मेटोस डेंड आपका आपके अपने चैनल डॉक्टर पुजिन सुकलाएं डॉक्टर एमपी सिंग क्लासेज में स्वागत है सेशन 23-24 कंप्लीट हो गया है और 24-25 स्टार्ट हो रहा है तो नया सेशन स्टार्ट हो रहा है तो हमारी भी रिस्पॉंसबिल्टी करेंगे मेरा नाम है डॉक्टर महनताप सिंग चल यह सुरू करते हैं तो जो हमारा हमारे बी फार्म फॉर्थ हीर सेवन समिस्टर के स्टूडेंट है उनका सब्जेक्ट इंस्ट्रुमेंटल मैथड ऑफ एनालिसिस जिसका सब्जेट कोड बीपी 701 टी है उसको हम लोग इस एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पीडियाफ की लिंक मिल जाएगी जहां पर जाके आप अपने नोट्स वगयरा को भी अच्छे से प्रपेयर कर सकते हैं इस जो समिस्टर है उसका जो दूसरा सब्जेक्ट हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं वो है इंस्ट्रुमेंटल यह International Pharmacy 1 में study किया था अब हम लोग यहां पर जो हमारे pharmaceutical industry होती है वहां पर किस तरीके से जो हमारी हैं दवाइया उनको बनाने की process को हम लोग यहां develop करते हैं कौन कौन सी हमारी जो होती है regulatory authority है जो की ड्रग के production और उसकी गुर्वत्वत्ता है उसको regulate करती है हम लोग उनके बारे में इसमें बात करेंगे और इसमें हम लोग जो हमारी अलग-अलग authorities हैं उनकी क्या responsibilities है और उनकी क्या guideline है उसको हम लोग इस subject में यहां पर समझेंगे तो आईए यह इसका पहला वीडियो है तो इसमें हम लोग जो syllabus है उसके बारे में हलका सा study कर लेते हैं कि आखिर हम लोग इसमें क्या चीज़ study करेंगे और आगे के वीडियो में हम लोग हर एक unit wise जितने भी topics हैं उनको आसान तरीके से समझने की कोसिस करेंगे तो सबसे पहले हम लोग unit one में देख लेते हैं कि हमें क्या चीज़ पढ़ाई करना है तो जो unit one है वो है हमारा pilot plant scale up technique तो अगर हम लोग simply कहें तो जब भी कोई भी organization का research and development department है वो जब कोई भी जो नई दवा है या नई formulation है उसको develop करता है तो वो उसको small scale पर prepare करता है और उसके बाद में उससे फिर वो जो हमारे अलग-अलग studies करता है और उस study की जो हमारे data आते हैं उसके basis पर वो approval की process की ओर जाता है और approval होने के बाद में फिर उसको यह authority मिल जाती है कि अब वो उसको large scale पर prepare कर सकता है तो अगर हम लोग simply कहें तो अगर कोई R&D का department है कोई उसकी lab है तो वहाँ पर जब भी product को develop किया जाता है तो हो सकता है best size 1000 का हो 2000 का हो 5000 का हो उस पर वो उतना जो हमारा best size का doses form है prepare करता है और उससे फिर सारी study करता है और approval की process को करता है लेकिन जब approval complete हो गया तो जब वो industry में आएगा उसकी जो manufacturing unit में आएगा तो अब वो वह वहाँ पर एक 2000 का best size तो रहेगा नहीं अब उसको वहाँ पर जो एक लाग का जो best size है वो prepare करना होगा या दो लाग का 5 लाग का 10 लाग का तो यहाँ पर जो formula prepare किया गया था हमारे research and development department में जो की 1000 का था उसको फिर वहाँ पर scale up करके उसको वहाँ पर बढ़ा के जब हम उसको एक लाग में, दो लाग में, पांच लाग में या दस लाग में convert करते हैं तो वहाँ पे इस technique को हम लोग scale up technique के नाम से simply indicate करते हैं और pilot plant हमारा जो labs है और जो हमारी manufacturing unit है उसके बीच का वो plant है जहाँ पे हम लोग इस scale up technique को perform करते हैं तो इसके बारे में हम लोग unit 1 में detail में study कर करेंगे, इसमें हम लोग इसका क्या हमारे, ओता है General consideration उनके बारे में बात करेंगे, इसमें क्या हमारी Personal Reqs & Square requirements है हम लोग उसके बारे में बात करेंगे क्या Space Requirement होनी चाहिए raw material में इसमें हम लोग इस पर बात करेंगे जो हमारा Solid, Liquid, Oral और झो हमारे है你說 GLvaud Krabs , जो हमारी battery market plant scale-up है, उसके क्या consideration होते हैं, उसके बारे में बात करेंगे, कौन-कौन से document यहाँ पर required होते हैं, उसके बारे में बात करेंगे, जो हमारी SUPPAC की guideline होती है, जिसको हम लोग scale-up, post approval change guideline के नाम से indicate करते हैं, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे और जो platform technology है, उसके introduction के बारे में हम लोग unit 1 में properly detail में study करेंगे, तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा यहाँ पे है lab scale, जो की small scale की हमारा best size होता है, उससे जब हम लोग technology को, technique को, अपने large scale पे, जो हमारा manufacturing unit है, उसमें जब हम लोग उसको बढ़ाते हैं, तो उसी को हम लोग scale up technique के नाम से simply indicate करते हैं, अब आईए हम लोग यहाँ पे, जो unit 2 है, उसको देख लेते हैं, कि या कि unit 2 में हमें क्या study करना है, तो यह हमारा unit 2 क्या है, technology development and transfer, तो जब भी हम, जो हमारा R&D का department होता है, वहाँ पे, जब भी हम लोग कोई भी technology को develop करते हैं, और फिर उसको जब हम लोग अपने industry में transfer करते हैं, large scale पे transfer करते हैं, तो उस transfer की process को हम लोग किस तरीके से करते हैं, कौन-कौन सी guidelines को follow करते हैं, कौन-कौन से documents वगरा को हम prepare करते हैं, उन सब के बारे में हम लोग इस में detail में बात करेंगे, इस में हम लोग जो हमारा world health organization की guidelines है, हमारे technology transfer के लिए उसके बारे में बात करेंगे, इसकी जो अलग-अलग terminologies हैं, उसको देखेंगे, साथ-साथ में इसके जो protocols हैं, उसके बारे में बात करेंगे, quality risk management के, हम लोग बारे में बात करेंगे, research and development है, और उससे हमारा जो production का, यहाँ पे department है, उसमें हम लोग किस तरीके से technology को transfer करते हैं, यहाँ पे जो हमारा वो होता है, granulatory technology transfer की process है, उसके बारे में बात करेंगे, क्या-क्या documentation की, जो हमारा premises है, equipment है, उन सब की क्या requirement है, उसके बारे में बात करेंगे, qualification और जो validation है, उसको देखेंगे, quality control के बारे में बात करेंगे, जो हमारे analytical methods हैं, उनका transfer किस तरीके से होता है उसके बारे में बात करेंगे साथ साथ में जो हमारी यहां पे है regulatory जो bodies है उनके जो approval की process है उसके बारे में यहां पे हम लो detail में इस जो unit है उसमें बात करेंगे उसके बारे में हम लोग यहां पे unit 3 में आएंगे तो जो हमारा unit 3 है उसमें हम लोग जो हमारा regulatory affairs है, उनके बारे में बात करेंगे, तो pharmaceutical industry में हमारी अलग-अलग जो होती है regulatory authority होती है, उनकी हमें guideline को follow करना होता है, उनसे related हमारे जितने भी matters होते हैं, वो हमारा यहाँ पे जो regulatory affairs का department है, वो handle करता है, तो इसमें हम लोग जो regulatory affairs है, उसका क्या introduction है, उसको देखेंगे, इसमें जो इसका हमारा historical overview है, उसके बारे में बात करेंगे, जो यहाँ पे वो regulatory authorities हमारी कौन-कौन सी है, उसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे, यह जो हमारा regulatory affair department है, उसका क्या role होता है, responsibilities होती है, उसके बारे हम बात करेंगे, उसके बाद में यहाँ पे जो drug approval है, उसमें क्या हमारी regulatory requirement है, हम लोग उसके बारे हम बात करेंगे, उसके साथ साथ में जो हमारा drug है, उसकी जो हमारी development team उसको वह किस तरीके से हम लोग प्रपेयर करते हैं, उसको देखेंगे, यहां पे हमारे non-clinical drug approvals क्या है, उसके बारे हम बात करेंगे, उसमें जो हमारा उता फार्मकोलोजी डिपार्टमेंट का क्या रोल है, उसको देखेंगे ड्रग की जो हमारी होती है, metabolism, toxicology, उन सब का यहां पे हम लोग किस तरीके से ध्यान रखते हैं, और उसकी जो हमारी regulatory guidelines हैं, उनको follow करते हैं, उसके बारे हम बात करेंगे, और हम लोग यहां पे जो हमारा new drug application होता है, जो कि हमारा यहां पे investigational, जो new drug application है, वो क्या है, उसके बारे में बात करेंगे, और सब ह बारे में इसमें हम लोग बात करेंगे कि किस तरीके से हम लोग अपने organization के अंदर, जो हमारी regulatory authorities हैं, उनको उनकी क्या-क्या guideline है, और उसको किस तरीके से follow किया जाता है, उन सब के बारे में हम लोग इसमें detail में बात करेंगे, फिर हम लोग जब unit 4 में आएंगे, तो यहां प quality management का certification है, वो क्या होता है, उसके बारे में बात करेंगे, concept of quality क्या है, उसको देखेंगे, total quality management, TQM के बारे में बात करेंगे, quality by design, QBD के बारे में बात करेंगे, six, जो sigma concept है, उसको यहां पर देखेंगे, out of specification OS क्या होता है, change control क्या होता है, उसके बारे में बात करेंगे, ISO 9000 की जो हमारी यह जो quality system के standards हैं वो क्या है उसको देखेंगे ISO 14000 के बारे हम बात करेंगे NABL और GLP क्या है उसके बारे हम बात करेंगे इन सब के बारे में आप लो quality जो assurance का subject है उसमें study कर चुके हैं और जो last unit है उसमें हमारी जो यहां पे है Indian जो हमारी regulatory requirement है वो क्या-क्या है हम उसके बारे हम बात करेंगे जिसमें हम लो central drug standard control organization जो हमारी है उसकी वो क्या है उसको देखेंगे उसके साथ साथ में जो हमारी ओर इस्टेट Quels licensing authority होती है उनका किस तरीके से organization होता है उनकी क्या responsibilities होती है और वो हमारे farmaceutical product है उनका जो हमारा certification है वो किस तरीके से उसको grant करती है उसके बारे हम बात करेंगे क्या-क्या है वहाँ पर regulatory requirement इसके अनुसार यहाँ पर होता है जिससे की हमारी जो new drug है उसकी हम लो approval का जो procedure है वो कर सकें उसके लिए क्या-क्या यहाँ पर regulatory requirement है वो सब के बारे में हम लो unit 5 है उसमें detail में बात करेंगे तो यह इसका एक हमारा introductory जो वीडियो था वो था इसमें हम लोगोंने जो slabber से उसको देख लिया अब हम लो एक-एक करके हमारी जितने भी unit है और उनके जितने भी topics हैं उनको start करेंगे हर एक जो वीडियो है उसमें description में PDF की link भी आपको मिल जाएगी जहां पर जाके आप PDF को download कर सकते हैं और अपने चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें थैंक यू